नमस्कार, मैं आज आपको VASTU के ऐसे सुपर साइंस की ओर ले चलता हूं जो अपने आप में अद्वितीय है। जो VASTU का विज्ञान सनातन से हमारे बीच चला आ रहा था, उसे अनेक आक्रमणकारियों ने पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया था। परंतु मैं आपको उन शास्त्रों के गहन अध्ययन के बाद फिर से वही वैदिक VASTU का विज्ञान मैं आपके सामने दोबारा लेके आया हूं और हम लोग इस वास्तुशास्त्र में उसी विज्ञान के बारे में सीखेंगे जो आज के समय में लोग आठ दिशा पे VASTU करते हैं। हम लोग सोलह दिशा के VASTU के बारे में समझेंगे। जो हमारे वेदों में सोलह दिशा के बारे में जिक्र किया गया था, हमारे शास्त्रों में सोलह दिशा के बारे में जिक्र किया गया कई जगह पे, बट आज के लोग VASTU को नहीं समझते, उसको बहुत ही हल्के में लेते हैं, बहुत ही आसान तरीके से समझते हैं कि बहुत ही आसान है और एंगल ना निकाल के सिर्फ कोने को ही ईशान कोण, नैऋत्य कोण, वायव्य कोण और अग्नि कोण समझते हैं और सोलह दिशा को ना निकाल के सिर्फ आठ दिशा का VASTU करते हैं। वो ऐसी भूल करते हैं। बट मैं क्या कहूं, ये उनकी नादानी है, क्योंकि मुगलों के आक्रमण से हमारा जो शास्त्र था वो लगभग लगभग खत्म हो गया था। लोगों को जो नॉलेज था वो कम होता चला गया और वो फिर उस गहराई तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उनके पास ना वो मटेरियल अवेलेबल था और ना ही वो इतना सीखना चाहते थे, ना ही वो इतना डीप में जाके स्टडी करना चाहते थे। जो हमने VASTU का कोर्स लाया है कंप्लीटली ऑनलाइन कोर्स है, जिसमें प्री रिकॉर्डेड वीडियो, जैसे मैं अभी आपको बता रहा हूं कोर्सेज के बारे में, इसी तरीके से इसी बोर्ड पे पूरा का पूरा वास्तुशास्त्र रिकॉर्ड करके आपको दिया जाएगा और आप उसको चैप्टर बाय चैप्टर देखते रहेंगे और एवरी वीक आपको लाइव क्लासेस दिया जाएगा, क्योंकि जो आप चैप्टर स्टडी करेंगे उसमें अगर आपको कोई डाउट होता है तो उस लाइव क्लास में आपको उसके बारे में दोबारा समझाया जाएगा। एक बार भी ऐसा नहीं होगा कि कोई चीज आपसे छूट जाए। इस कोर्स को हमने तीन महीने के लिए रखा है, लगभग लगभग सत्तर घंटे का कोर्स होगा, जिसमें आपको चार चैप्टर एवरी वीक, यानी हर सप्ताह में मैं आपको चार चैप्टर दूंगा। जब आप उस चार चैप्टर को पढ़ लेंगे तो दो घंटे का एवरी वीक लाइव सेशन रखेंगे और उस लाइव सेशन के बाद आपको एवरी वीक पीडीएफ नोट्स दिया जाएगा। आप उस नोट्स को भी देखते हैं, आप हमारे प्री रिकॉर्डेड वीडियोस को भी देखते हैं और साथ ही साथ लाइव क्लास को भी अटेंड करते हैं। साथ ही साथ Vastu Shikhar की वेबसाइट पे आपको लाइफ टाइम मेंबरशिप मिलेगा, जहां आप कभी भी आके मैगजीन रीड कर सकते हैं, हमारे आर्टिकल्स को आप पढ़ सकते हैं, कुछ नए नए रिसर्च को आप स्टडी कर सकते हैं, जो हमारे केस स्टडीज है उसको आके आप देख सकते हैं, आप खुद भी उसमें स्टडीज डाल सकते हैं। साथ ही साथ VASTU के टूल किट्स दिए जाएंगे, केस स्टडी मटेरियल, यानी हम लोग जो VASTU करने जाते हैं या जो भी स्टूडेंट लोग जहां जहां अपना एक्सपीरियंस लेंगे VASTU करते समय वो सारा शेयर करेंगे, वो सारा का सारा वेबसाइट में मेंशन किया जाएगा। और every month e magazine, e magazine के अंदर जिनका जिनका जो रिसर्च होगा उस रिसर्च को डाला जाएगा, नए नए केस स्टडीज को डाला जाएगा। तो आइए हम लोग VASTU के क्लास में क्या-क्या कवर करेंगे अब इसके बारे में जानते हैं।
सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे बेसिक ऑफ VASTU, यानी समझेंगे VASTU शास्त्र के बारे में। फिर हम पढ़ेंगे फाइव एलिमेंट यानी पंच तत्व के बारे में कि पंच तत्व का कैसे बैलेंसिंग हुआ, कैसे एक दूसरे को कंट्रोल करते हैं, कैसे एक दूसरे को सप्रेस करते हैं, कैसे एक दूसरे को बढ़ाते हैं। साथ ही साथ सोलह दिशा के बारे में पढ़ेंगे, वो जो सिक्सटीन डायरेक्शन है उनका क्या क्या रोल है, कौन सी डायरेक्शन से क्या स्टडी करते हैं, कौन सी डायरेक्शन से हमारे लाइफ में क्या इंपैक्ट आता है, कौन सी डायरेक्शन में क्या चीज बनने से गलत इंपैक्ट आता है। साथ ही साथ कलर समझेंगे कि कौन सी डायरेक्शन में क्या क्या कलर्स होता है। इसके साथ हम लोग देवता और असुर को समझेंगे। VASTU पुरुष के शरीर पे पैंतालीस देवी देवता और असुर विराजमान हैं, उनको हम एक एक करके समझेंगे कि कैसे वो वर्क करते हैं। साथ ही साथ हम लोग बार चार्ट स्टडी करेंगे। कई बार बार चार्ट का मतलब क्या होता है, सोलह दिशा की जो अलग अलग लेंथ होते हैं, कई बार रेक्टेंगुलर होता है, कई डायरेक्शन कटा होता है, तो उन सब का एक बार चार्ट बनाएंगे कि कौन सी डायरेक्शन का लेंथ कितना है, अगर कम है तो कैसे बढ़ाना है, अगर बढ़ा हुआ तो कैसे फिर उसको कम करना है। फिर हम लोग पढ़ेंगे बत्तीस दरवाजे के बारे में। जिस तरीके से सोलह दिशाएं होती हैं उसी तरीके से एक घर के अंदर बत्तीस दरवाजा होता है और उन बत्तीस दरवाजे को अलग अलग तरीके से हम लोग स्टडी करेंगे। फिर इसके बाद टॉयलेट के बारे में स्पेशल पढ़ेंगे कि घर में टॉयलेट कहाँ होना चाहिए, कहाँ बनने से गलत नुकसान होता है, क्योंकि टॉयलेट कंप्लीटली राहु होता है और यही गलत जगह अगर बन जाए, टॉयलेट को अगर गलत जगह निर्माण कर दिया जाए तो घर में बहुत बड़ा VASTU दोष होता है। इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो टॉयलेट का सही स्थान क्या होगा और गलत जगह बन गया तो क्या VASTU दोष होते हैं उससे। साथ में पढ़ेंगे रूम, कौन सा बेडरूम अच्छा होता है, कौन सा बेडरूम किसके लिए अच्छा होगा, कितने डेट ऑफ बर्थ वालों के लिए कौन सा रूम सूटेबल होगा, किसके लिए नहीं होगा, रूम के बारे में सारा स्टडी करेंगे। फिर किचन के, जैसे हमने टॉयलेट के सिक्सटीन डायरेक्शन में स्टडी किया कहाँ पे अच्छा और कहाँ बुरा होता है, उसी तरीके से किचन के बारे में भी स्टडी करेंगे कि कहाँ किचन बनाना चाहिए, कहाँ नहीं बनाना चाहिए, कहाँ बनाने से क्या दुष्प्रभाव होते हैं और कहाँ बनाने से क्या बेनिफिट मिलता है। फिर इसके बाद पढ़ेंगे स्टोर रूम के बारे में, स्टोर रूम का सही लोकेशन कहाँ है। फिर स्टेयर्स के बारे में पढ़ेंगे, स्टेयर्स कैसे बनाना चाहिए, किस डायरेक्शन में बनाना चाहिए और क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज कहाँ होना चाहिए, ये सारा चीज स्टडी करेंगे। उसके बाद मंदिर के लिए है, मंदिर का सही स्थान कहाँ है, मंदिर कहाँ बनाना चाहिए, कहाँ नहीं बनाना चाहिए, कहाँ बनाने से आपको पूजा में मन लगेगा, कहाँ बनाने से पॉजिटिविटी आएगी और कहाँ बनाने से मंदिर का जो पॉजिटिव रिजल्ट होता है वो आना बंद हो जाता है। फिर इसके बाद स्टडी करेंगे टॉपिक वाइज। अभी जो हमने पढ़ा वो VASTU के हर एस्पेक्ट को देखा, टॉयलेट, किचन, बाथरूम कहाँ कहाँ बनेगा। फिर हम लोग अलग से एक टॉपिक वाइज स्टडी करेंगे कि VASTU का हेल्थ पे क्या इंपैक्ट है। फिर हेल्थ में पूरा VASTU वापस स्टडी करेंगे कि कहाँ क्या गलत होने से किस तरह की बीमारी होती है।
उसी तरीके से रिलेशनशिप है, रिलेशनशिप से रिलेटेड क्वेश्चन अगर आता है तो आप बिना VASTU देखे, बिना घर देखे आप तुरंत बता देंगे कि घर में कहाँ VASTU दोष है, कितने डिग्री पे क्या बना है। हेल्थ के लिए भी आप पहले से आपको पता होगा इस तरह की प्रॉब्लम आई है तो इसका कारण घर में ये VASTU दोष है, आप तुरंत उसको रिवर्स थ्योरी के थ्रू आप आसानी से पता लगा लेंगे। रिलेशन के बाद करियर है कि VASTU में करियर कैसे देखना है, कौन सा डायरेक्शन करियर को इंक्रीज करता है, कहां से करियर खराब होता है, कैसे बैलेंस करें कि करियर अच्छा हो। हर करियर के लिए एक अलग अलग तरीके से हम लोग VASTU को स्टडी करेंगे। फिर हम पढ़ेंगे एजुकेशन का। एजुकेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अगर VASTU खराब हो घर का और अगर शिक्षा का क्षेत्र ही डैमेज है तो चाह कर भी आपके घर का बच्चा पढ़ाई नहीं कर पाता। तो हम एजुकेशन को प्रॉपर स्टडी करेंगे, कहाँ अच्छा होता है, कहाँ गलत होता है, कहाँ टेबल रखना चाहिए बच्चे का, कहाँ बुक्स रखने चाहिए, कहाँ बैठ कर स्टडी करना चाहिए। इसके बाद मैरिज है, मैरिज के बारे में स्टडी करेंगे कि मैरिज लाइफ को इंप्रूव करने के लिए, मैरिज लाइफ को और मधुर बनाने के लिए क्या VASTU उपाय हो सकते हैं। फिर ऐसा कौन सा VASTU दोष है जो मैरिज लाइफ को खराब करता है, बिना वजह के, बिना किसी कारण के पति पत्नी के बीच में झगड़े शुरू हो जाते हैं, उसका कारण समझेंगे। फिर है बिजनेस, बिजनेस को ग्रो कैसे करें, बिजनेस में अपॉर्चुनिटीज कैसे लाएं, मनी जो फंस रहा है उसको कैसे लेके आए, यानी बिजनेस से रिलेटेड हर एस्पेक्ट को समझेंगे। फिर हम देखेंगे अलग अलग तरीके से कि VASTU स्कूल के लिए कैसा होता है। जो घर का VASTU होता है वैसा VASTU स्कूल का नहीं होता, स्कूल का VASTU का सिस्टम बदल जाता है। तो कितने डिफरेंसेस हो जाते हैं घर के VASTU और एक स्कूल के VASTU में, और स्कूल के VASTU करते समय हमें क्या-क्या फॉलो करना चाहिए, क्योंकि ये शिक्षा का मंदिर है और इसको कितना पॉजिटिव बनाना है, क्या VASTU उपाय करने हैं कि जो बच्चा स्कूल में पढ़ने जाए वो पढ़ाई के समय कॉन्सेंट्रेट रहे, मेमोरी उसका शार्प हो, तो स्कूल का VASTU हम अलग तरीके से करेंगे। फिर है हमारा इंडस्ट्रीज का, इंडस्ट्रीज का VASTU बिल्कुल अलग तरीके से होता है, ना यहाँ बेडरूम होता है ना ही किचन होता है, इसका VASTU मशीनरीज पे बेस्ड होता है। तो कौन से मशीन कहाँ रखे, कहाँ भारी मशीन रखना है, कहाँ हल्का मशीन रखना है, कहाँ फिनिश गुड्स रखने हैं और कहाँ रॉ मटेरियल रखना है, कहाँ गड्ढा करना है, कहाँ ऊंचा करना है। कंप्लीट VASTU सॉल्यूशन एक इंडस्ट्री के लिए कैसे देते हैं वो मैं आपको समझाऊंगा। उसी तरीके से ऑफिस का, ऑफिस में स्टाफ बैठते हैं, यहाँ कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं होता, यहाँ सर्विस होता है, यहाँ पे कंप्यूटर पे काम होते हैं, तो कहाँ बैठ के कंसंट्रेशन अच्छा बनेगा, सेल्स वाले बंदे को कहाँ बैठाया जाए जहां से सेल्स निकलेगा, वो सारा हम लोग स्टडी करेंगे। बॉस का केबिन कहाँ होना चाहिए, अकाउंटेंट का केबिन कहाँ होना चाहिए, हर स्टाफ के बारे में बताऊंगा कि कैसे एक ऑफिस का VASTU किया जाता है। फिर हम लोग पढ़ेंगे घर के लिए, जो अभी जो हमने पीछे बताया, घर का एक एक पार्ट बाय पार्ट स्टडी करेंगे। और हॉस्पिटल का, हॉस्पिटल का VASTU भी बिल्कुल अलग होता है, घर के तरह नहीं होता। यहाँ सर्जरी होता है, ऑपरेशन थिएटर होता है, साथ में डॉक्टर का अपना एक केबिन होता है, मेडिसिन रखने का स्थान होता है।
उसमें हम 16 डायरेक्शन निकाल के एग्जैक्टली एक एक ऐसे जगह पे रखेंगे कि जो सर्जरी का स्थान है, जो आईसीयू है, वो किस जगह पे बनाना चाहिए, जब पेशेंट वहाँ एडमिट हो तो जल्दी रिकवर हो जाए। डॉक्टर जब इलाज करने जाए तो उसका माइंड में क्लियरिटी हो कि हमें क्या करना है, कोई भ्रम ना हो, कोई राहु की एनर्जी, कोई नेगेटिव एनर्जी क्रिएट ना हो, तो उसके लिए ध्यान रखना पड़ता है। हॉस्पिटल के VASTU का एक अलग ही तरीका है। फिर हम पढ़ेंगे दुकान का माल कहाँ रखना है जल्दी बिके, ग्राहक आया है, बात किया आपसे, पता चलता है बात आपसे करता है, सामान पड़ोस के दुकान से लेता है। ये नहीं होना चाहिए। अगर कोई ग्राहक आपके दुकान के बाहर से गुजर जाए और वो सामान आपके दुकान में है तो फिर वो आपके ही दुकान से ले। तो कैसे हम एक शॉप की, एक दुकान की एनर्जी को डेवलप करते हैं जहां पे सेल अच्छा हो, मनी स्टक ना हो और आसानी से आपका बिजनेस ग्रो करता रहे। इसके बाद हम लोग रेमेडियल पार्ट पे आएंगे। अभी तक तो हम सिर्फ आइडेंटिफिकेशन कर रहे थे VASTU दोष का कि कहां VASTU दोष होता है तो क्या होता है। इन सारे VASTU स्टडी में एक सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होगा कि आपके पास जब भी कोई क्लाइंट आएगा और आपको बताएगा कि हमारे घर में ये VASTU दोष है, तो आपको वो नहीं सुनना, सिर्फ आपको पूछना है कि आपको समस्या क्या आ रही है। जैसे ही वो व्यक्ति जो आपसे हेल्प लेने आया है अगर अपनी समस्या शेयर करता है तो VASTU दोष वो नहीं बताएगा, VASTU दोष आप बताएंगे कि आपकी इस समस्या का कारण आपके घर में इस जगह पे बना हुआ ये VASTU दोष है। और आप कनेक्ट करके देखिएगा, आप जो भी बोलेंगे हंड्रेड परसेंट सटीक बैठेगा, क्योंकि हम लोग इतने सारे एग्जाम्पल स्टडी कर रखे होंगे, हम लोग इतने सारे सिम्टम स्टडी कर रखे होंगे कि हमें घर जाके VASTU देखने की जरूरत नहीं है और घर जाके VASTU आइडेंटिफाई करने की जरूरत नहीं है। आपको पहले से पता होगा कि जो व्यक्ति आपके पास आया उसके घर में एनर्जी कैसी है, कौन सा डायरेक्शन खराब है, कौन सी डायरेक्शन में क्या रखा हुआ है, कंप्लीटली बिना घर देखे आप बता सकते हैं। और जब आपको इतना नॉलेज होगा तो ऑब्वियसली जब आप घर में जाएंगे तो जो नक्शा होगा, जो उसमें जब 16 डायरेक्शन आप निकालेंगे तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि आपने जो सोचा था वो चीज इसमें मैच करता है कि नहीं करता। अगर नहीं करता तो आपको वापस दोबारा एक बार नक्शा बनाना चाहिए कि कहीं ना कहीं मिस्टेक हुआ है। आपका जो कैलकुलेशन और जो सिम्टम अगर दोनों मैच करेगा तो घर में VASTU दोष मिलना ही मिलना है, उस डायरेक्शन में VASTU दोष होगा ही होगा। फिर हम लोग पढ़ते हैं रेमेडियल पार्ट। ये तो बीमारी बताना था, रेमेडीज कैसे करें, तो सबसे पहले घर के 16 डायरेक्शंस को निकालेंगे, 32 दरवाजे को निकालेंगे और डोर की एनालिसिस करेंगे कि डोर सही है या गलत है, सबसे पहला। फिर रूम की लोकेशन देखेंगे, टॉयलेट की लोकेशन देखेंगे, मेन जो जड़ होगा VASTU का उसको आइडेंटिफाई करेंगे और उसको फिर बैलेंस करेंगे। फिर पंच तत्व की बैलेंसिंग करेंगे, कलर कहीं गलत तो नहीं कर दिया, कोई गलत सामान कहीं तो नहीं रखा हुआ, फिर उसको ठीक करेंगे। इसके बाद जो स्टेप आता है प्रोग्रामिंग का, कहाँ कौन सी पिक्चर लगानी है, कहाँ क्या रखना है, पूरी घर की हम प्रोग्रामिंग करेंगे। इन फाइव एलिमेंट के बैलेंस करने के बाद, टॉयलेट किचन देखने के बाद, रूम की स्टडी करने के बाद और मेन डोर की स्टडी करने के बाद जब पूरा VASTU फिनिश हो जाता है तो पंद्रह दिन के बाद फिर हम लोग एक VASTU पूजा, VASTU का पूजा हवन रखेंगे कि जो VASTU पुरुष के शरीर पे जो सर्जरी हुई है, जो हमने प्रोग्रामिंग करा है, उसके बाद जो कट, जो सर्जरी के जो कष्ट हुए हैं उनको, उनका हीलिंग करने के लिए हम लोग एक पूजा रखेंगे। उस पूजा के बाद घर की सारी नेगेटिविटी चली जाती है। वो घर जो पहले राक्षस के तरह व्यवहार करता था वो पुनः मंदिर का रूप धारण कर लेता है। इसके लिए आपको Vastu Shikhar डॉट कॉम जो हमारा वेबसाइट है, W W Vastu Shikhar dot com, वहां पे Visit करके आप वहां से कोर्स में ज्वाइन कर सकते हैं। आप Vastu Shikhar एप्लीकेशन मोबाइल में, एंड्रॉयड में आप एप्लीकेशन डाउनलोड करके आप वहां से कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। आप वहां से हमें लाइव देख सकते हैं, आप वहां से सारा स्टडी कर सकते हैं। फिर भी आपको कोई दिक्कत आता है समझने में तो आप कॉल करें, आपकी पूरी की पूरी सहायता की जाएगी।